गुड आफ्टरनून तो आज चलिए स्टार्ट करते हैं न्यू नॉर्मल हिंदी survey का स्टैंडर्ड फोर स्टैंडर्ड फोर के हिंदी बुक में आज पढ़ेंगे। तो पढ़ाई करने से पहले मैं बोल लेना चाहती हूँ सबको, अगर अभी तक कोई भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो पहले फटाफट से सब्सक्राइब कर लो एंड साइड पे जो बेल आइकन है उस पर प्रेस कर लो ताकि जो भी मैं वीडियो पोस्ट करूँ वो आपको पहला नोटिफिकेशन आ जाए और आप कोई भी वीडियो मिस ना करो। तो चलो चलते हैं, फर्स्ट चैप्टर आज पढ़ेंगे। तो चैप्टर का नाम है भारत माँ। भारत माँ के बारे में तो सब आप सब कुछ ही कुछ जानते ही होंगे। तो हमारे देश का नाम भारत है। हम जिस देश में रहते हैं, जिस देश में जन्म हुए हैं, जिसका अन्न जल खाकर हम बड़े हुए हैं, उसी देश का नाम भारत है। भारत का एक महत्व गुण है, वो है हमारे देश में, हमारे देश भारत में जितने सारे लोग हैं, जो भी धर्मावलंबी हो, जो भी धर्म के लोग हो, जिस भाषा भाषी के लोग हो, बट लास्ट में वो बोलते हैं कि अनेकता में एकता, के अनेकता में एकता, जिस पर हमें गर्व होना चाहिए। तो आओ हम सब मिलकर गाएं भारत का माँ गान, कर्म करें हम ऐसे जिनसे बढ़े देश की शान। तो आओ हम मिलकर क्या करेंगे, गाएंगे, भारत के गान गाएंगे, भारत के गुण गाएंगे, भारत के नाम रोशन करेंगे। कर्म करें हम ऐसे जिनसे बढ़े देश की शान। हम ऐसे कर्म करेंगे, ऐसे काम करेंगे, कर्म यानी कि काम करेंगे जैसे हमारे देश के आन बढ़ेगी, शान बढ़ेगी, मान बढ़ेगी, हमारा देश का नाम रोशन होगा। खड़ा हिमालय रक्षक जिसका पैर पखारे सागर, तरह तरह के रंग बिखरे प्रकृति यहाँ पर लाकर। तो हिमालय रक्षा कर रहा है खड़ा होके हमारी भारत का, और उसके जो सागर जो है, सागर हमारी धरती का, हमारे भारत का पैर धोता है, पैर पखर पखारे यानी कि धोना। तो तरह तरह के रंग बिखरे, यहाँ पर बहुत सारे रंग बिखरते हैं प्रकृति पे, जैसे कि बहुत सारे फूलों होती हैं, बहुत जाति के फूल, बहुत कलर के फूल बहुत सारे होती है, रंग रंग बिरंगे पक्षियाँ होते हैं। वैसे ही रामकृष्ण गौतम नानक ने, रामकृष्ण गौतम नानक ने दिए जहाँ संदेश, सारे जग से न्यारा है वह अपना भारत देश। तो जो जिस देश में राम जैसे लोग हों, राम जैसे आ, आ, क्या बोलते हो पितृ आज्ञाकारी पुत्र हो, कृष्ण हो, गौतम हो, नानक हो, ये सब जिस देश में हो, जो संदेश किए थे, जो हमें जो सिखाए थे, जो हमें संदेश दिए थे, सारे जग से न्यारा है वो अपना भारत देश। तो सारे देश से, जितने सारे पृथ्वी वर्ष में जितने भी सारे देश है, सबसे अलग हमारा देश भारत है। निर्मल नदियाँ झरने उज्जवल सींचे जिसके प्राण। निर्मल यानी कि साफ नदियाँ, उसकी कलकल करती हुई जल, झरने उज्जवल, झरने जो होती है वो एकदम उज्जवल होती है, सफ़ेद होती है। सींचे जिसके प्राण, सस्य श्यामला भूमि वाला भारत देश महान। सस्य श्यामला यहाँ पर एकदम चारों तरफ इतने सारे वृक्ष है, हर वक्त चारों तरफ देख लो तो हरी भरी दिखती है, सस्य श्यामला जैसी भूमि है, तो हमारा भारत देश महान है। मंदिर मस्जिद जहाँ सुनाते घंटी और अजान, वसुधैव कुटुम्बकम के है भारत की पहचान। तो मंदिर हो या फिर मस्जिद, मंदिर हो या फिर मस्जिद, कुछ भी हो, वहाँ पर घंटी बज रही हो या फिर अजान दिया जा रहा हो, कुछ भी हो, वसुधैव कुटुम्बकम ही है भारत की पहचान। वसुधैव कुटुम्बकम ही है भारत की पहचान। तो का मतलब क्या है? सारी धरती ही एक परिवार है जो हमारे भारत का पहचान है। अलग अलग है चेहरे लेकिन एक हमारे प्राण, आओ हम सब मिलकर गाएँ भारत माँ का गान। हमारा चेहरा जो है अलग अलग है लेकिन हमारा प्राण जो है वो एक है। तो चलो आओ मिलकर हम एक साथ गाते हैं हमारे भारत माँ का गान। तो यहाँ पर आपकी ख़त्म होती है chapter one, first chapter one Bharat माँ की डिस डिस्क्राइब। एंड अगर किसी को कुछ वर्ड्स के मतलब या फिर कुछ लाइंस अगर कोई मतलब जाननी हो, समझ में नहीं आए हो, तो मुझे कमेंट में बता सकते हो, मैं उसका आंसर दे दूँगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए इस चैप्टर की क्वेश्चन आंसर लाऊँगी, तो देखना मत भूलिएगा, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मैं रहती हूँ आपकी Sarojini Das from Saraswati academy.